गुड इवनिंग एवरीवन आज मैं बहुत छोटी सी बट अमेजिंग और आप कह सकते हो अनबिलीवेबल lawofattraction की success story सुनाने वाली हूँ। हालाँकि आपको ये बहुत छोटी लगेगी बट मैं सिर्फ इसलिए आपको बताना चाहती हूँ कि कैसे हर दिन lawofattraction आपके लिए काम करता है। बस आपको उसको नोटिस करना पड़ेगा कि हाँ सच में ये ऐसा ही हुआ। मैं इसकी आपको एक छोटी सी story सुनाने वाली हूँ। ये है मेरे एयरपॉड्स प्रो जो मैंने मैनिफेस्ट किए। इसके शायद इसमें फ़ोटो दिखेगी कि नहीं, शायद दिख जाए। ये एप्पल का एयरपॉड कैसे मैंने मैनिफेस्ट किया, मैं उसकी ही आपको success story बताने वाली हूँ। मुझे एक आईफोन लेना है, हालाँकि मैं ले सकती थी, आराम से ले सकती हूँ, बीइंग अ डॉक्टर मैं कभी भी जाके और आराम से ले सकती हूँ, बट मुझे उसकी रिक्वायरमेंट अभी फ़िलहाल नहीं लगी, तो मैंने उसको ऐसे ही डाल रखा है कि यूनिवर्स जब मेरे लिए ये चीज़ डिसाइड कर लेगा और सही समय आएगा तो वो मेरे पास आ जाएगा। बट मैं lawofattraction को भी देखना चाहती थी ट्राई करके कि जो मैं सबको बताती हूँ वो सच में होता भी है या नहीं। बहुत सारी चीज़ें तो होती हैं, मैंने story भी सुनाई है, बट फिर भी मैं और ट्राई करती हूँ। ये ना एक गेम जैसा लगता है कि देखते हैं, मैं खुद नहीं कुछ करूँगी, हालाँकि मैं काबिल हूँ, पर फिर भी मैं देखती हूँ कि कौन मेरे लिए कहाँ से चीज़ें आती हैं, ताकि मैं एक्साइटेड होके आपको भी बता सकूँ और सच में ये काम करता है वो और प्रूव होता जाए और मेरा बिलीफ सिस्टम और मजबूत होता जाए और साथ में मैं आपको भी आपके बिलीफ सिस्टम को मजबूत करने में मदद करते जाऊँ। तो बात ऐसी है कि मुझे लेना था, आईफोन लेना था, कोई सा भी, अब ये हमने डिसाइड नहीं किया था। तो एक दिन ओपीडी में बैठ के हम अपने, मेरे एक एमडी स्टूडेंट है, उससे हम डिस्कस कर रहे थे कि कौन सा अच्छा है, अभी प्रो 15 रिलीज़ होने वाला है, उसके पहले हम प्रो 13 की बात करने लगे, 14 की बात करने लगे। उसने अपना मोबाइल दिखाया, उसका वेट था काफ़ी, तो हम लोग उसके बारे में ही डिस्कस कर रहे थे और मैंने उसको बताया कि मुझे भी लेना है और मुझे बहुत पसंद है, उसकी क्वालिटी बहुत पसंद है एंड it's very good. बस मैं उसके साथ चर्चा ही कर रही थी और कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में था कि कहीं, और मैंने ये इमेजिन भी किया था एक रात पहले ही कि वो मेरी टेबल पे रखा हुआ है फ़ोन, और सुबह हमने इस तरह की चर्चा भी की और उस दिन आके मैं दोपहर में सो गई। एक डेढ़ घंटे मैंने थोड़ा सा रेस्ट किया क्योंकि मुझे फिर कॉलेज जाना रहता है, तो मैं थोड़ी देर रेस्ट की और 15-20 मिनट मैं कुछ अपनी एफर्मेशन सुन लेती हूँ उस समय, या कुछ भी बुक्स सुन लेती हूँ, ऑडियो बुक्स। और डेढ़ दो घंटे के बाद जैसे ही मैं, मेरी बेटी, मेरे हस्बैंड आए और मेरी बेटी ऊपर आई और बोलती है मम्मी देखो पापा आपके लिए गिफ्ट लेके आए। और उसने बस इसको मुझे इस तरीके से दिखाया कि जैसे ही मैंने कंफर्टर से थोड़ा सा अपना फेस निकाल के देखा और मुझे यही निशान दिखा और ये उन्होंने मुझे गिफ्ट किया।
तो कितने आश्चर्य की बात है कि आप जिसके बारे में सोच रहे हो, बोलते हैं ना कि एक रात में क्या मैनिफेस्टेशन होता है, तो मैनिफेस्टेशन तो होती है, प्रोसेस तो हो जाती है, बस ये उस पर डिपेंड करता है। कई बार क्या होता है हमारा उतना बिलीव नहीं बन पाता है कि वही चीज़ मिलेगी, बट शुरुआत समझ हो जाती है, क्योंकि यूनिवर्स तो आपके बिलीव और वाइब्रेशन और आप कैसा महसूस कर रहे हो उस पर डिपेंड करता है। तो कहीं ना कहीं मुझे उस प्रो पे उतना बिलीव शायद नहीं बन पाया था कि ये मिल जाएगा, बट कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में ये चीज़ थी कि वो मेरे पास है। और मैंने हमेशा बोला universe is testing you, universe आपकी परीक्षा लेता है। आप जितनी चीज़ की डिमांड करते हो, अगर आप उतना बिलीव नहीं कर रहे हो या आप डिज़र्व नहीं करते हो या नहीं मिलेगा, अगर ऐसी आपके अंदर कहीं ना कहीं फीलिंग है, ये अननोइंगली रहती है, सबकॉन्शियस माइंड में रहती है, कॉन्शियस माइंड में नहीं रहती है, तो ये आपका इस पर कंट्रोल नहीं रहता है, क्योंकि ये प्रोग्राम की वजह से होती है, जो पहले का प्रोग्राम है। तो उसके अकॉर्डिंगली यूनिवर्स आपको टेस्ट करता है कि अभी फ़िलहाल आप कैसा वाइब्रेट कर रहे हो। तो वो यूनिवर्स आपको देता तो है, वही साइन है ये कि वो देगा, पर हो सकता है उससे कम दे, पर आपके पास जो है उससे हमेशा ज़्यादा रहता है, ये भी एक साइन है। तो ये साइन यही प्रूव करता है कि मैनिफेस्टेशन होते हैं, भले ये छोटा सा मैनिफेस्टेशन हो, बट ये होता है। और मैंने नहीं बताया था किसी को कि मुझे ये चाहिए है या गिफ्ट या कुछ कुछ नहीं पता था, ये सिर्फ मैंने रात को इमेजिन किया, सुबह स्टूडेंट से मैंने चर्चा की और दोपहर में आ, मेरी बेटी ने मुझे ला के ये दिया। अभी आप सोच सकते हो कि आपके हस्बैंड तो कभी भी ला के दे सकते हैं, बट ऐसी इंसिडेंस होना एक के बाद एक, ये कोई सामान्य बात नहीं है। यूनिवर्स जो आपको, आप जैसे संकेत देते हो उसके अकॉर्डिंगली काम करता है। कैसे आएगा आपको इसकी चिंता बिल्कुल नहीं करनी है। I hope this very very small story will help you to manifest your dream desire. और ये स्टेप्स है, आज नहीं तो कल वो भी मैनिफेस्ट हो जाता है जो आपकी लास्ट डिज़ायर रहती है। और मिलते हैं अगले वीडियो में। और ये story विजुअलाइजेशन की है कि हमने रात को सिर्फ एक ही रात में विजुअलाइज किया और नेक्स्ट डे आप ढाई तीन बजे के करीब ये मुझे गिफ्ट मिली। तो I hope this story will also help you कि विजुअलाइजेशन काम करता है। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक गुड बाय।